हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल में जिसका नाम है cricket11master। तो अभी हम बात करने वाले हैं एमिरेट D10 में होने वाले आज के पहले मुकाबले की। दुबई और फुजीरा के बीच में मुकाबला होने वाला है। फुजीरा की टीम अपना एक भी मुकाबला नहीं हारी है और दुबई की अगर आप बात करो तो इतना बढ़िया टूर्नामेंट रहा नहीं है अभी तक दुबई पल्सेस का। सात चार का रेशो आपके लिए ज़्यादा सेफ रहेगा। अगर आप सात चार के रेशो के साथ जाओगे कि भैया सात प्लेयर आपके पास फुजीरा के हों और यहाँ पर चार प्लेयर आपके पास दुबई के हों, यहाँ तो छः पाँच का रेशो भी आप लेकर जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है छः पाँच के रेशो में भी। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। अभी यहाँ पर अगर हम बात करें कि आपके पास प्लेयर्स कौन-कौन से और मुकाबला कब शुरू होगा, उन्नीसवां मुकाबला टूर्नामेंट का खेला जाएगा दुबई और फुजीरा के बीच में होने वाला है। शारजाह क्रिकेट स्टेडियम शारजाह में पाँच बजे लोकल टाइमिंग इंडियन टाइमिंग के हिसाब से साढ़े छः बजे आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। <coughs> प्रीव्यू की अगर आप बात करो तो एफपीवी के खिलाफ जब ये टीम दुबई की टीम पहले खेली थी तब भी मुकाबला हारी थी और चांसेस ये हैं कि शायद अभी भी हार जाए। अभी भी लूजिंग स्ट्रीक पे ही है, ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है। एट प्रेजेंट पाँचवें पायदान पर है, दो पॉइंट के साथ एक ही मुकाबला ये जीते हैं। हेड टू हेड की अगर मैं बात करूं छब्बीस रन से मुकाबला ये हारे थे। अब फुजीरा की अगर हम बात करें तो टॉप स्पॉट पर हैं अभी तक, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। एमिरेट ब्लू की रन रेट के हिसाब से अगर आप देखो एमिरेट ब्लू से पीछे हैं थोड़ा सा, किस वजह से? सिर्फ और सिर्फ रन रेट की वजह से, और कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड स्पॉट पर हैं अभी के लिए यहाँ पर फुजीरा की टीम, मुकाबले सारी जीती है ये। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो इनके पास बहुत बढ़िया बैट्समैन है, वसीम आपके पास है, उस्मान खान और चिराग सूरी, तीनों प्लेयर स्ट्राइक कर सकते हो। वैसे चिराग सूरी कम ही स्ट्राइक कर रहा है, कभी कभार ही स्ट्राइक कर रहा है, तो वो चीज़ आपको देखकर चलनी है कि चिराग सूरी को हम आराम से ड्रॉप कर सकते हैं अपनी टीम में से। वेदर रिपोर्ट की अगर आप बात करो, अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस आपके पास टेम्परेचर है, अट्ठासी परसेंट आपके पास यहाँ पर ह्यूमिडिटी है, कोई भी चांस नहीं है यहाँ पर रेन के। pitch report की अगर मैं बात करूँ तो पिच डे बाय डे अगर आप ये देखोगे कि भैया क्या बेटर हो रही है यहाँ पर बैटिंग के लिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। वैसे न्यूट्रल से मैचेस आपको देखने को मिल रहे हैं, कभी कभार बैट्समैन बढ़िया कर जा रहे हैं, कभी कभार बॉलर, बट बॉलर थोड़े से कम, बैट्समैन को थोड़ा सा ज़्यादा एज है इस पिच के ऊपर। और अगर कहीं फुजीरा की टीम पहले बैटिंग कर जाती है तो मानकर चलना कि भैया एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस रन कहीं नहीं जाते हैं। एवरेज स्कोर एक सौ बीस रन है। रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग तीन बार चेस करते टीम जीती है, दो बार यहाँ पर हारी है। एफपीवी के खिलाफ पहला मुकाबला जब हुआ था इनका, वहाँ पर ये छब्बीस रन से मुकाबला हार कर आए थे दुबई पल्सेस अपना एफपीवी के खिलाफ। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो वहाँ पर आर रुद्रा खेला नहीं था, फिर पिछले मुकाबले में चार रन की पारी, यहाँ पर एफ नवाब नवाज खेला था दो रन की पारी हेड टू हेड में, पिछले मुकाबले में छः रन की पारी, कायस में इतना दस रन की पारी खेली थी पिछले मुकाबले में बारह रन, बिलाल चीमा ने छब्बीस रन की पारी खेली पिछले मुकाबले में। उसके बाद अगर आप देखो शाहरुख शेख ने सोलह रन की पारी खेली जब इसी टीम के खिलाफ भिड़े थे, सत्रह रन की पारी पिछले मुकाबले में खेली है। मोहम्मद हसन ने जीरो रन के साथ एक विकेट, बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी और पिछले मुकाबले में बीस रन के साथ एक विकेट, विकेट ये जरूर चटका कर दे रहा है चाहे कुछ भी हो जाए।
उसके बाद मोहम्मद फारूक आपके पास है, दो विकेट इसने चटकाई थी पिछले मुकाबले में, एक विकेट, दो विकेट जब हेड टू हेड खेला था, तीन विकेट एन केशवानी ने चटकाई थी, दो विकेट पिछले मुकाबले में चटकाई है। जस की अगर मैं बात करूं तो एक विकेट इसने चटकाई है और ई हमारे पास सिद्दीक हैं, ये मुकाबला खेला नहीं था और उसके बाद भी ज़्यादा कुछ बढ़िया करा नहीं है। आर पनौली ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा बट अभी के लिए खिलाया नहीं जा रहा है इस प्लेयर को। उसके बाद अगर आप देखो तो यहाँ पर वी विजयना ने भी बढ़िया परफॉर्म करा था, एक विकेट इसने भी चटकाई थी इसी टीम के खिलाफ, एफपीवी के खिलाफ, बट अभी के लिए इसे नहीं खिलाया जा रहा है। अब यहाँ पर आ जाओगे नीचे आपको डेथ में किसने बॉलिंग करवाई है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप देखो तो ई सिद्दीक ने यहाँ पर स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाई एन केशवानी के साथ, डेथ में बॉलिंग एम फारूक और एम हसन ने करवाई है, बढ़िया परफॉर्म करा है। एक विकेट यहाँ पर जस ने चटकाई है पिछले मुकाबले में, एम हसन ने यहाँ पर एक विकेट चटकाई है। और उसके बाद अगर आप देखो तो एम फारूक ने विकेट चटकाई है। एफपीवी की अगर आप बात करो तो जो पिछला मुकाबला अगर आप देखो जब इस टीम के खिलाफ खेले थे छब्बीस रन की पारी खेली, डब्ल्यू मोहम्मद ने चार रन के साथ एक विकेट और पिछले मुकाबले में सत्तर रन के साथ एक विकेट। ये ओवर भी करवा रहा है और ये विकेट भी चटका रहा है, बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। उस्मान खान नौ रन की पारी इसने खेली है पिछले मुकाबले में, ग्यारह रन की पारी इसने खेली है पिछले मुकाबले में। ओपन करते हुए ये प्लेयर कभी कभार ओपन कर रहा है, क्योंकि अगर आप देखो कभी चिराग सूरी ओपन कर रहा है, कभी उस्मान खान, बीच में यहाँ पर जीजू से भी ओपन करवाया गया था। यहाँ पर चिराग सूरी ने उनतीस रन की पारी खेली इसी टीम के खिलाफ, तीन रन की पारी पिछले मुकाबले में। जैसे मैंने आपको बताया ये प्लेयर कभी कभार ही स्ट्राइक कर रहा है, तो अगर आप फोकस करना चाहते हो तो यहाँ पर उस्मान खान के ऊपर फोकस कर सकते हो, ओपन करने वाला है। चिराग सूरी मतलब ऊपर के तीन प्लेयर्स के ऊपर तो आप ऑब्वियसली फोकस कर ही सकते हो। यासिर कलीम तक की बैटिंग आ सकती है मुझे ऐसा लग रहा है, इसके नीचे तो और किसी प्लेयर की बैटिंग आएगी नहीं। यासिर कलीम भी आपकी टीम में हो सकता है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ अहमद रजा आपके पास है सत्रह रन के साथ एक विकेट दूसरे मुकाबले में, और अगर आप देखो छः रन के साथ दो विकेट इसने झटकाई है अपने पिछले मुकाबले में। उसके बाद अगर मैं बात करूँ एल हजरत दो रन के साथ दो विकेट और दो विकेट पिछले मुकाबले में इसने चटकाई है। एम अयाज आपके पास है, एम अयाज ने जब हेड टू हेड हुआ था तो एक विकेट चटकाई और पिछले मुकाबले में एक विकेट। अब यहाँ पर अगर आप देखो तो और कोई प्लेयर है ही नहीं। अब डेथ में बॉलिंग कौन कौन प्लेयर्स करवा रहे हैं, जीजू आपके पास है जिसने पिछले मुकाबले में डेथ में बॉलिंग करवाई, वसीम मोहम्मद ने डेथ में बॉलिंग करवाई है, एक विकेट चटकाई है। अल हजरत की अगर आप बात करो स्टार्टिंग में आकर दो ओवर का दो विकेट इसने चटकाई, एम अयाज ने दो ओवर करवाया और विकेट एक भी नहीं चटकाई है। अभी यहाँ पर हम पूरी की पूरी टीम डिस्कस कर लेंगे, अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। अगर यहाँ पर देखो अभी प्लेइंग इलेवन मुझे लगता है कि आ ही गई है, अगर आ गई होगी प्लेइंग इलेवन तब तो आपको यहीं पर सारी की सारी मैं डिटेल प्रोवाइड करवा दूंगा कि कौन कौन से प्लेयर्स आपको रखने चाहिए कौन कौन से नहीं। अगर प्लेइंग इलेवन नहीं आई होगी तो फिर हम यहाँ पर आपको चेंजेस देखो अभी कुछ बड़े नाम नहीं खेल रहे हैं शायद। अब सबसे पहली टीम, और अगर आप प्लेयर्स की बात करोगे तो Bilal Cheema is a obvious choice, Bilal Cheema को ही हम लेकर जाएंगे, काई स्मिथ को लेकर नहीं जाएंगे। एच ताहिर खेल नहीं रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर डब्ल्यू मोहम्मद आपके पास है, चिराग सूरी आपके पास है। फिर उसके बाद अगर आप देखो अहमद रजा को मैंने अभी के लिए पिक नहीं करा, आप ट्राई कर सकते हो। एफ नवाज आपके पास है, एफ नवाज को ड्रॉप कर कर यहाँ पर अहमद रजा को ट्राई कर सकते हो, सबसे पहला ऑप्शन आपके पास ये रहेगा। यू खान हो गया और उसके बाद एस शेख है, शेख को ड्रॉप कर सकते हो। मेरे हिसाब से सात चार का रेशो इनफ रहेगा इस टीम के लिए कि भैया दुबई की टीम के हमारे पास।
चार प्लेयर हूँ, उसमें से एस शेख एफ नवाज में से कोई एक प्लेयर आप ले सकते हो। और उसके बाद आर पनौली खेल रहा है, सबसे बढ़िया प्लेयर, तो इसीलिए मैं आर पनौली को लेकर जाऊंगा। मैं ना एफ नवाज को लेकर जा रहा हूँ और ना ही यहाँ पर एस शेख को लेकर जा रहा हूँ। वाई कलीम आपके लिए और भी ज़्यादा बढ़िया प्लेयर रहेगा। वाई कलीम को अगर आप रखना चाहते हो उसे रख सकते हो। अब देखो अलीशान शराफू को नहीं खिलाया जा रहा है, यहाँ पर जो जीजू खेल रहा है, जीजू को आप आराम से ड्रॉप कर सकते हो। अल हजरत नहीं खेल रहा है, एन केशवानी आपके पास फिर इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाता है, या नहीं तो अगर आप देखो तो यहाँ पर मैंने जे ज्ञानानी को ट्राई करा था, बट एन केशवानी यहाँ पर, और यहाँ पर जहूर खान आपके पास एक ऑप्शन रहेगा। एम अमीन को खिलाया जा रहा है, एम अमीन आपको बॉलिंग करवा कर दे सकता है, बट वही वाली बात है, क्या ये बॉलिंग करवाएगा उतनी। मैं एम अमीन के साथ ही जा रहा हूँ अभी के लिए, मारूफ मर्चेंट के साथ मैं जा नहीं रहा हूँ। यहाँ पर मैं वाई कलीम को लेकर जाऊंगा। तो ये रही हमारी ये मतलब ऐसी सी फाइनल टीम रहेगी। अगर मैं कुछ अपडेट आपको telegram पर देता भी हूँ तो ऐसा से ही कुछ अपडेट होगा कि हमारे पास या एक एक्स्ट्रा बैट्समैन होगा, एक एक्स्ट्रा बॉलर, या तो अगर मैं देखूँ तो एम अमीन को शायद मैं ड्रॉप कर सकता हूँ। अभी के लिए सबसे पहले यहाँ पर भी हम चेंजेस कर लेते हैं कि भैया यहाँ पर क्या चेंजेस हो रहे हैं, यहाँ पर कौन कौन से प्लेयर्स हमारे नहीं खेल रहे हैं। बैटिंग सेक्शन में तो सारे ही खेल रहे हैं, अली अनवर नहीं खेल रहा, तो अब हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचा है। या तो जे जीजू को ले लो, ग्रैंड लीग की टीम है तो इसीलिए मैं जे जीजू को ले रहा हूँ यहाँ पर। फिर उसके बाद अगर आप देखो तो एम फारूक आपके पास एक बढ़िया ऑप्शन रहेगा, जहूर को आप ड्रॉप कर सकते हो। जहूर खान की जगह यहाँ पर एम अमीन मेरे पास ज़्यादा सेफ ऑप्शन रहेगा, बट अभी के लिए मैं जहूर खान ले रहा हूँ। ये ग्रैंड लीग की टीम है तो उतना रिस्क आप ले सकते हो। सबसे पहली टीम की अगर मैं बात करूँ, कैप्टनसी यहाँ पर डब्ल्यू मोहम्मद को दे रखी है, वाइस कैप्टनसी यहाँ पर यू खान, फिर उसके बाद यहाँ पर Bilal Cheema, Chirag Suri, Ahmad Raza, R Panoli, Y Kaleem, फिर उसके बाद एम हुसैन, फिर उसके बाद एम फारूक आपके पास है, एन केशवानी आपके पास है और एम अमीन आपके पास है। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी टीम की अगर मैं बात करूं, कैप्टनसी यहाँ पर Chirag Suri, vice captaincy Bilal Cheema, Ahmad Raza, F Nawaz, W Mohammad S Sheikh आपके पास है, वाई कलीम, फिर उसके अजीजू आपके पास है, जहूर आपके पास है, एम फारूक और एन केशवानी। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।